Hello viewers, myself is Anshuman Purohit and today we are starting with another lecture on classification of engineering materials. Okay. So engineering material can be classified as metals and non metals. ठीक है, दो तरीके से इंजीनियरिंग Material को क्लासीफाई किया गया है, एक मेटल्स और दूसरे नॉन मेटल्स। नॉन मेटल्स की हम बात थोड़ी देर बाद करेंगे। सबसे पहले हम मेटल्स के क्लासिफिकेशन देख लेते हैं, मेटल को कैसे क्लासीफाई किया गया है। तो मेटल्स को दो तरीके से क्लासीफाई किया गया है, फेरस एंड नॉन फेरस। ठीक है, दो तरीके के मेटल्स होते हैं, फेरस और नॉन फेरस। फेरस वो मेटल्स होते हैं जो जिसमें बेस मेटल आयरन होता है और ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, हीट के लिए अच्छे कंडक्टर्स होते हैं ये। नॉन फेरस ऐसे मेटल्स होते हैं जिनके अंदर आयरन नहीं होता है, ये आयरन से ज़्यादा कॉस्टली होते हैं और ये बहुत कम इनमें कोरोजन होता है, मतलब इनका कोरोजन रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है। तो metals ferrous and non ferrous दो तरीके के होते हैं। फेरस मतलब जो बेस मेटल्स जिनमें आयरन हो, नॉन फेरस जिसमें कुछ भी आयरन नहीं हो, जिसमें लोहा नहीं है उसको नॉन फेरस बोलते हैं, लोहे वाले मेटल्स को फेरस बोलते हैं। ठीक है, अब हम फेरस मेटल की बात कर लेते हैं आगे। फेरस मेटल को और आगे फर्दर क्लासीफाई किया गया है। फेरस मेटल का अगला क्लासिफिकेशन, अगला टाइप है स्टील। जब हम आयरन के अंदर कार्बन को मिलाते हैं और दो परसेंट तक थियोरेटिकली जब हम कार्बन मिला देते हैं तो वो जो आयरन है वो स्टील कहलाता है। ठीक है, एक्चुअल में प्योर फॉर्म जो होता है आयरन का वो बड़ा सॉफ्ट होता है, प्योर मेटल जो होता है आयरन जो होता है वो बड़ा सॉफ्ट मेटल होता है, परंतु जैसे जैसे हम उसके अंदर कार्बन का कंटेंट बढ़ाते जाते हैं बाय मास, तो मेटल जो है हार्डर और टफर होने लगता है। और ये बताने की आवश्यकता नहीं, स्टील हमारे चारों तरफ इस्तेमाल हो रहा है, कंस्ट्रक्शन में, ऑटोमोबाइल में, एरोस्पेस में, सभी जगह इस्तेमाल हो रहा है। तो टू पॉइंट वन परसेंट तक कार्बन मिलाने पे जो आयरन होता है वो स्टील कहलाने लगता है। इसके बाद फेरस का अगला क्लासिफिकेशन है कास्ट आयरन। यदि हम आयरन के अंदर टू पॉइंट वन परसेंट से ज़्यादा कार्बन मिला देते हैं तो वो स्टील नहीं फिर कास्ट आयरन कहलाने लगता है। टू पॉइंट वन से फोर पॉइंट फाइव परसेंट तक अगर किसी भी आयरन के अंदर कार्बन मिला हुआ है तो उसको हम कास्ट आयरन कहेंगे थियोरेटिकली। कास्ट आयरन बिल्कुल ग्लास की तरह होता है, तो उसकी प्रॉपर्टी ब्रिटलनेस जो ग्लास में होती है वैसी प्रॉपर्टी कास्ट आयरन के अंदर होती है। हैमर से अगर हम इसको हिट करते हैं तो ये टूट जाता है। ठीक है, घर के बर्तनों में इस्तेमाल होता है, गैस के पाइप वगैरह में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो फेरस के दो टाइप्स हैं, कास्ट आयरन एंड स्टील। अब अगर हम स्टील को फर्दर क्लासीफाई करें तो स्टील दो तरह के होते हैं। एक कार्बन स्टील होता है जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ कार्बन मिला होता है। आयरन के अंदर अगर हम सिर्फ कार्बन मिलाएं तो हम जो है टू पॉइंट वन परसेंट तक जो भी हमें मिलेगा उसे हम कार्बन स्टील कहेंगे, और कोई दूसरा मेटल उसके अंदर हम नहीं मिक्स कर रहे हैं। दूसरा होता है अलॉय स्टील। अलॉय स्टील मतलब कि जब हम प्योर आयरन के अंदर कार्बन तो मिला ही रहे हैं, परंतु साथ में क्रोमियम, टंगस्टन जैसे और भी मेटल्स मिला रहे हैं उसकी प्रॉपर्टीज़ को इम्प्रूव करने के लिए, तो हम उसको बोलेंगे अलॉय स्टील। तो स्टील दो तरह के हो जाते हैं, carbon steel and alloy steel. Carbon मतलब जिसमें प्योर फॉर्म ऑफ, जिसमें सिर्फ कार्बन मिला हुआ है। Then हम बात करेंगे कास्ट आयरन की।
तो कास्ट आयरन दो तरह के होते हैं, वाइट कास्ट आयरन होता है। वाइट कास्ट आयरन मतलब कि जब आयरन के अंदर कार्बन जो है सीमेंटाइट के फॉर्म में प्रेजेंट हो तो हम उसे बोलेंगे वाइट कास्ट आयरन, ठीक है। उसी तरीके से दूसरा जो टाइप होता है कास्ट आयरन का वो ग्रे कास्ट आयरन होता है। ये ग्रेफिटिक फॉर्म होता है कार्बन का, ठीक है। Grey cast iron is the graphitic form of carbon. इसका कलर ग्रे होता है इसलिए इसका नाम ग्रे कास्ट आयरन हैगा। ये पिस्टन की रिंग्स और हाउस होल्ड अप्लायंसेस में इसका इस्तेमाल होता है ग्रे कास्ट आयरन का। तो फेरस के दो type steel and cast iron, steel के दो type carbon steel, alloy steel, cast iron के दो types white cast iron and grey cast iron. आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम नॉन फेरस मेटल्स की अगर हम बात करें तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कॉपर, जो कि हम सभी जानते हैं कॉपर का एप्लीकेशन क्या होता है। इसमें कोई आयरन नहीं होता है, ये मेटल होता है और ये घर की इलेक्ट्रिसिटी वायर्स के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, जो इलेक्ट्रिक वायर्स होते हैं। और भी इसके बहुत सारे एप्लीकेशंस हैं। तो नॉन फेरस का सबसे पहला टाइप कॉपर है। दूसरा एल्यूमिनियम है। ये जो हमारे ऑटोमोबाइल्स होते हैं उनकी बॉडी बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। आजकल कार्बन फाइबर का भी इस्तेमाल कर रहे हैं, बट उसमें भी काफ़ी इस्तेमाल होता है। काफ़ी सारे पार्ट्स में एल्यूमिनियम का हम इस्तेमाल करते हैं ऑटोमोबाइल्स के अंदर। फिर इसके बाद होता है जिंक। तो जिंक का जो होता है कोरोजन रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है, ये कोरोड नहीं होते हैं। तो बेसिकली ये गैल्वनाइजेशन के काम आते हैं, मतलब स्टील को जो है स्टील के ऊपर इनकी लेयर चढ़ाई जाती है जिससे कि स्टील का कोरोजन ना हो, ठीक है। तो ये जो है इलेक्ट्रोड के ऊपर इनकी कोटिंग की जाती है जिंक Material की। इसके अलावा अगला जो टाइप है वो है टिन। जो आपकी कोल्ड ड्रिंक्स की केन आती हैं उनके जो ढक्कन आते हैं वो सब टिन Material के बने रहते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो मेटल है वो लेड है। ये बैटरीज़ के अंदर इस्तेमाल होता है लेड जो है, ठीक है। और बुलेट्स के अंदर इस्तेमाल होता है, घर के पेंट के अंदर इसका इस्तेमाल किया जाता है, इसका बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है लेड का। फिर उसके बाद जो मेटल हैगा वो मैग्नीशियम है। मैग्नीशियम जो है बहुत ही लाइटेस्ट इन वेट होता है और it is the third most commonly use metal after iron. Iron के बाद सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाला मेटल जो है वो मैग्नीशियम है, आयरन और एल्यूमिनियम सॉरी, ठीक है। तो ये कहाँ का इस्तेमाल होता है मैग्नीशियम का? ये मिलिट्री के एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल होता है इसका, एरोस्पेस इंडस्ट्री में इसका इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है जब से कि इसको सिलिकॉन कार्बाइड के साथ मिलाया गया तब से ये एरोस्पेस इंडस्ट्री में फिर से काम आने लगा है, क्योंकि इसकी स्पेसिफिक स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, वेट काफ़ी कम रहता है। और लास्ट में रहता है निकल। निकल जैसा कि हम लोग सब जानते हैं कि जो सिक्के बनते हैं वो निकल अलॉयज़ के ही बनते हैं और ये पिछली एक या डेढ़ सेंचुरी से निकल अलॉयज़ के बन रहे हैं, ठीक है। फिर हम बात कर लेते हैं नॉन मेटल्स की, ठीक है। मेटल्स की हमने बात कर ली, दो तरह के क्लासिफिकेशन है, ferrous and non ferrous. Ferrous में स्टील एंड कास्ट आयरन, फिर स्टील का carbon steel, alloy steel, cast iron में white cast iron, grey cast iron. Non ferrous में copper, aluminium, zinc, tin, lead, magnesium and nickel. अब मेटल्स के बाद हम बात करते हैं नॉन मेटल्स की। नॉन मेटल्स में ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक मतलब कि कार्बन कंपाउंड्स जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म से बनते हैं, ठीक है, उनको हम ऑर्गेनिक कंपाउंड बोलते हैं, नॉन मेटल्स होते हैं। और इनऑर्गेनिक मतलब कि अदर देन कार्बन कंपाउंड्स, जैसे कि वेजिटेबल हो गया, सीमेंट हो गया, ग्लास हो गया, ये क्या है, दीज आर इनऑर्गेनिक कंपाउंड। इसमें जो है कुछ भी कार्बन कंपाउंड्स नहीं रहते, इनको इनऑर्गेनिक बोलते हैं। तो ऑर्गेनिक के टाइप्स हम देख लेते हैं क्या क्या हो सकते हैं। ऑर्गेनिक के टाइप्स हम देखेंगे तो हम सब बहुत अच्छे से जानते हैं, वुड होता है, प्लास्टिक होता है, लेदर होता है, पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स होते हैं, रबड़ होता है, ठीक है। और इनऑर्गेनिक की बात करें तो सीमेंट, ग्लास, मिनरल्स, ये सब इनऑर्गेनिक कंपाउंड है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपके सामने पूरा पिक्चर आ चुका है इंजीनियरिंग Material की क्लासिफिकेशन का। मेटल्स होते हैं, नॉन मेटल्स होते हैं। मेटल्स में फेरस एंड नॉन फेरस होते हैं। फेरस यानी कि आयरन कंपाउंड्स जिसमें स्टील और कास्ट आयरन होता है। स्टील के दो टाइप्स हैं, carbon and alloy steel. Then cast iron के दो टाइप्स हैं, white cast iron, grey cast iron. फिर मेटल्स का अगला क्लासिफिकेशन है non ferrous, copper, aluminium, zinc, tin, lead, magnesium, nickel, ये सब इसके अंदर आते हैं। फिर नॉन मेटल्स दो तरीके होते हैं, ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक मतलब carbon compounds which are derived from living organism, जैसे कि wood, leather, petroleum product, rubber, plastic etcetera, जो जलाए जा सकते हैं। इनऑर्गेनिक जैसे ग्लास, सीमेंट, मिनरल जिसके अंदर कार्बन कंपाउंड प्रेजेंट नहीं होते, ये इनऑर्गेनिक नॉन मेटल्स होते हैं, ठीक है। तो these are the total classification of engineering materials students, ठीक है। आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा इंजीनियरिंग Material का क्लासिफिकेशन है। तो I'm sure you will like the information given in my lecture, so please forward the link as much as possible to all the knowledge seekers in your contact. By any means, subscribe my channel for more vibrant videos. Like this video, like my ch- channel and subscribe it. Thank you. Thank you so much for showing so much of patience.